सीनियर सिटीजन्स को यदि इन्वेस्ट करना हो तो क्या चाहिए? सेफ्टी और लिक्विडिटी। और इसके साथ साथ यदि रिटर्न्स भी ठीक ठाक मिल जाए तो फिर क्या कहने। नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal और आज मैं बात करूंगा ऐसी ही एक स्कीम की जो कि सीनियर सिटीजन्स के बीच बहुत ही पॉपुलर है। और आप जानते हैं ये स्कीम है Senior Citizens Savings Scheme. तो आप शायद ये जानते होंगे कि ऐसा कोई भी इंडियन रेसिडेंट जिसकी एज 60 इयर्स पूरी हो चुकी हो वो Senior Citizen Savings Scheme में इन्वेस्ट कर सकता है। और यदि किसी व्यक्ति ने सुपर एनुएशन या वॉलेंट्री या स्पेशल वॉलेंट्री स्कीम के अंडर ritirement लिया हो और उस व्यक्ति की एज 55 इयर्स हो तो वो भी इस Senior Citizens Savings Scheme में इन्वेस्ट कर सकते हैं। 1 अप्रैल 2023 से सरकार ने इस स्कीम में इन्वेस्ट करने की लिमिट बढ़ा दी है 15 लाख से 30 लाख, यानी पहले थी 15 लाख, अब एक अकाउंट में 30 लाख रुपए तक एक व्यक्ति इन्वेस्ट कर सकता है। यानी कि यदि हस्बैंड और वाइफ दोनों ही 60 साल के हो चुके हों तो फिर दोनों अपने अपने अकाउंट में 30-30 लाख करके 60 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब फिलहाल में क्योंकि Senior Citizens Savings Scheme पर इंटरेस्ट मिल रहा है 8.20% पर एनम, हर साल का 8.20%, और आप जानते होंगे कि इस पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो मिलता है क्वार्टरली बेसिस पर। तो ऐसे में यदि कोई व्यक्ति 60 लाख रुपए पूरे इन्वेस्ट कर देता है, यानी कि परिवार में जैसा मैंने कहा कि हस्बैंड और वाइफ दोनों मिलाकर यदि 60 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो कुल परिवार की आमदनी इस स्कीम से हो जाएगी हर क्वार्टर में 1,23,000 रुपए। और यदि बात करें एक अकाउंट की, यानी कि यदि एक व्यक्ति ने अपने अकाउंट में 30 लाख रुपए इन्वेस्ट किए हुए हैं तो उस पर मिलेंगे 61,500 रुपीस पर क्वार्टर। अब हो सकता है कि जब आप इतनी बड़ी राशि इन्वेस्ट कर रहे हो और इमीडिएटली आफ्टर ritirement आपको उतने पैसे की जरूरत ना हो, यदि आपको घर के खर्च के लिए पैसे चाहिए तब तो जो भी पे आउट आ रहा है उसे आप खर्च कर सकते हैं। पर कई बार ऐसा भी होता है कि दूसरी कुछ और, अ, स्कीम्स के थ्रू आपकी पेंशन प्लानिंग होती है या फिर आपको पेंशन मिल रही हो, सरकारी पेंशन मिल रही हो, तो ऐसे में हो सकता है कि आप सोच रहे हो कि जो क्वार्टरली पेमेंट आता है इसका क्या करें। तो मैं आपको बताता हूं कि वैसे तो जो भी पे आउट आता है उसे आप अपनी मर्जी के हिसाब से जहां चाहें वहां इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अब यदि आपको कुछ सालों तक इस पैसे की जरूरत नहीं पड़ने वाली है तो आप इसे एसआईपी के थ्रू म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और आप जानते होंगे कि म्यूचुअल फंड्स में मंथली के साथ साथ क्वार्टरली एसआईपी भी हो सकती है, यानी कि क्वार्टरली एसआईपी की सुविधा भी म्यूचुअल फंड में उपलब्ध होती है, क्योंकि इस स्कीम की मैच्योरिटी पाँच साल की होती है और पाँच साल के बाद तीन साल के लिए इसे फर्दर एक्सटेंड भी किया जा सकता है। तो यदि आप पाँच साल के लिए भी एसआईपी करना चाहें तो आप sixty one thousand five hundred पर क्वार्टर के हिसाब से पाँच साल की एसआईपी कर लें और आगे भी यदि आप स्कीम को एक्सटेंड कर रहे हो तब आप आगे अपनी एसआईपी को बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ पाँच साल की कि आपको पाँच साल के बाद कितने पैसे मिल सकते हैं। तो अगर आपने तीस लाख रुपए इस स्कीम में इन्वेस्ट किए हैं तो मैच्योरिटी पर आपको तीस लाख तो पूरे मिलेंगे ही, और जो इसका इंटरेस्ट आ रहा है, जैसा मैंने कहा कि उसे आप एसआईपी के जरिए म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करें। और यहां पर मेरी सलाह यह होगी कि आप उसे किसी हाइब्रिड फंड में इन्वेस्ट करें, यानी कि प्योर इक्विटी की बजाय किसी हाइब्रिड फंड में इन्वेस्ट करना मेरे हिसाब से उचित रहेगा, क्योंकि पैसे की सेफ्टी और रिटर्न्स दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। तो आप 61,500 किसी हाइब्रिड स्कीम में इन्वेस्ट कर रहे हैं एसआईपी के जरिए, और मैं ये एज्यूम करूं कि वहां पर आपको 10% का सीएजीआर यानी कि कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट मिल सकता है, तो पांच साल के बाद म्यूचुअल फंड में आपके पैसे बन जाएंगे लगभग fifteen lakh fifty seven thousand rupees. और क्योंकि 30 लाख रुपए जो आपने इन्वेस्ट किए थे वो भी आपको वापस मिलेंगे, जो आपने senior citizens savings scheme में किए हुए हैं, तो टोटल आपके पास पांच साल के बाद हो सकते हैं forty five lakh fifty seven thousand fifty six rupees. और अब यदि हम इस पर रिटर्न्स कैलकुलेट करें, क्योंकि आपने ओरिजिनली 30 लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे और जो बढ़कर यानी कि 30 लाख प्लस जो आपने उसका इंटरेस्ट म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट किया था उसका जो टोटल वैल्यू बनी, तो ये जो forty five lakh fifty seven thousand rupees हमने कैलकुलेट किए 30 लाख के बढ़कर हो गए, तो इसको यदि हम कैलकुलेट करें कि रिटर्न कितना आया है तो ये बनता है 8.72%। और ऐसा नहीं है कि आपको 30 लाख रुपए ही इन्वेस्ट करने हैं, ये तो मैंने जो मैक्सिमम लिमिट यहां पर आ, है अवेलेबल है उसके हिसाब से ये कैलकुलेशन की है, पर आप 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख जो भी इन्वेस्ट करना चाहें और ये सोच रहे हो कि आपको क्वार्टरली जो इंटरेस्ट मिल रहा है उसे आपको री इन्वेस्ट करना है, क्योंकि क्या होता है जब आप फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं तो आपको चॉइस मिलती है कि आप क्यूमुलेटिव ऑप्शन ले सकते हैं जहां पर जो ब्याज है वो आपके अकाउंट में नहीं आता है और आखिर में जितने टर्म की आप एफडी करते हैं तो मैच्योरिटी पर आपको प्रिंसिपल अमाउंट के साथ साथ वो इंटरेस्ट भी मिलता है। लेकिन क्योंकि Senior Citizens Savings Scheme में ये चॉइस नहीं है, मतलब कि जो इंटरेस्ट है वो हर क्वार्टर में आपके अकाउंट में आना ही है, तो यदि आपको उसकी फिलहाल जरूरत नहीं है तो इसलिए मैंने ऐसा बताया है कि आप उसे री इन्वेस्ट कर लें म्यूचुअल फंड में एसआईपी के जरिए, ताकि आपके जो रिटर्न्स हैं वो और भी ज्यादा बन सके। ये तो बात थी रिटर्न्स की, लेकिन यदि सेफ्टी की बात की जाए तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, यानी कि ये एक सॉवरेन स्कीम है, इसके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट की गारंटी है। सरकार इस स्कीम को जारी करती है और आप इस स्कीम में डेजिग्नेटेड पोस्ट ऑफिसेस, सरकारी बैंक्स और कुछ सिलेक्टेड बैंक्स में जाकर इन्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप ऑनलाइन भी इन्वेस्ट कर सकते हैं उन बैंक्स की वेबसाइट पर जाकर। तो मतलब रिटर्न्स भी अच्छे हैं, सेफ्टी की भी कोई चिंता नहीं है। बल्कि कुछ समय पहले एक व्यूअर ने मुझसे एक सवाल पूछा था कि जब आप बैंक में एफडी करते हैं तो वहां पर पांच लाख रुपए तक का डिपॉजिट इंश्योर्ड होता है, तो क्या ये इंश्योरेंस कवर जो है वो Senior Citizens Savings Scheme पर भी अवेलेबल है? तो मैं आपको बता दूं कि यहां पर इंश्योरेंस कवर की कोई जरूरत नहीं है। पांच लाख नहीं, दस लाख नहीं, पूरा अमाउंट यानी कि तीस लाख रुपए भी यदि आप इन्वेस्ट कर रहे हैं वो पूरा आपका सेफ है, क्योंकि यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट की गारंटी है। अब ये तो बात हुई सेफ्टी और रिटर्न्स की। लिक्विडिटी का क्या, यानी कि बीच में पैसे की जरूरत पड़े तब क्या करें? तो जो इंटरेस्ट आ रहा है जिसे आप म्यूचुअल फंड्स में एसआईपी के जरिए निवेश कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो, तो एसआईपी कभी भी रोकी जा सकती है। यदि ऐसा लगा शुरुआत में कि आपको पैसे की जरूरत नहीं है और आपने म्यूचुअल फंड में एसआईपी शुरू कर दी, लेकिन बाद में आपको पैसे की रेगुलर जरूरत पड़ने लगी, आप एसआईपी बंद कर सकते हैं। और साथ ही जो एसआईपी आप कर रहे हैं, यदि जो अमाउंट इकट्ठा हो गया है उसे आप विड्रॉ करना चाहते हैं, यूनिट्स को रिडीम करना चाहते हैं, तो म्यूचुअल फंड्स में वो सुविधा भी उपलब्ध है। तो ये तो बात थी कि जो इंटरेस्ट मिल रहा है जिसे आप री इन्वेस्ट कर रहे हैं उसे यदि निकालना हो तो।
लेकिन जो प्रिंसिपल अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया Senior Citizens Savings Scheme में, यदि उसे निकालने की जरूरत पड़ जाए तब क्या? तो पहले साल में आप उसे विड्रॉ नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद उस अमाउंट को विड्रॉ किया जा सकता है और यहां पर थोड़ी सी पेनल्टी आपको चुकानी पड़ सकती है। एक साल से दो साल के बीच में यदि आप अपने प्रिंसिपल अमाउंट को विड्रॉ करते हैं, यानी कि एक साल कंप्लीट होने के बाद, लेकिन दो साल से अधिक नहीं हुए हैं, तो यहां पर 1.50% की पेनल्टी लगेगी आपके डिपॉजिट अमाउंट पर। और यदि दो साल पूरे हो गए हैं लेकिन स्कीम मैच्योर नहीं हुई है, पांच साल पूरे नहीं हुए हैं, यानी कि थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर या फिफ्थ ईयर में आप अपने डिपॉजिट अमाउंट को विड्रॉ करना चाहते हैं तो पेनल्टी होगी वन परसेंट की। तो मतलब कि सेफ्टी, लिक्विडिटी और रिटर्न्स तीनों ही यहां पर आपको मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको अपना पूरा पैसा इस स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहिए, आपको डेफिनेटली और दूसरे जो ऑप्शंस हैं वो भी तलाशने चाहिए, लेकिन सेफ्टी, लिक्विडिटी और रिटर्न्स के हिसाब से मैं कहूंगा कि इस स्कीम में इन्वेस्ट करना शायद एक सही चॉइस है। तो मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी जो आज मैंने आपके साथ शेयर की ये आपको पसंद आई होगी। यदि आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू, जय हिंद। म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।